कि कि अब दोस्तों कैसे है आप लोग तो आज हम बात करने वाले हैं how to learn mental autism lesson number six यह बहुत ही बढ़ी होने वाला है यह आकरी वर्ड बचा हुआ है जिसके बारे में हम आज बात करने वाला हूँ तो आज का वर्ड है व व याने जैसे मेरा नाम है भी नहीं वह याने वजन वह याने वह याने क्या हो सकता है विशाल ओके तो वह वह वर्ड जब यूज करते हैं मैं अभी आप से बात कर रहा हूँ वह देख रहे हैं थोड़े लिप्स में थोड़ी सी ठेराव आ चुकी है जो इस तरह से बात करने से थोड़ा प्राब्लम हो जाता है जिसे वह वह आप देख रहो मेरे टीत और लिप्स एक दूसरे से टकरा रहे हैं तो इसे भी इसका भी आप हमारे पास सुलूशन है गया इसके लिए भी हमने कुछ ना कुछ लिखा होIsने हमारे पास सेंटनस ए सुला姐 मैने करें ईजो होता है उस में से आपके जितने भी वर्ड्स वह जो और वो आतर्य यूजर लाइक में नाम करें और कसे लिए ए को तो ओ इस 으 इने बोलता हूँ तो जब वजन बोलता हूँ तो इस तरह से आपको आ, आ, इ, ई, उ, आ, जो भी है वो जितने भी letters है वो आपको याद रखने होंगे और वो आपको यूज करना जैसे ही word घूम जाए तो मेरे पास इसी तरह का एक sentence है जिससे आप use कर सकते हो मेरे पास इसी तरह का एक sentence है जिसे आप use कर सकते हो like दोड़ते समय विनय को वजन की वजह से वक्त लग गया so guys हम मैं इस तरह पढ़ूंगा इसे दोड़ते समय विनय को वजन की वजह से वक्त लग गया समझे आप तो आपको इस तरह पढ़ना जैसे मैंने alphabets बता है उसको इसके alternative use करना जब आपका puppet बात करें वैसे तो आप वह तो यूज करें अपने मुझ से so guys यह था मेरा आखरी वाला letter जैसे कि मैंने आपको बताया था so guys हमारे five words है जो five alphabets है वह आपको याद रखने है hundred percent उसकी practice करनी है ब, प, फ, म, एन, व आखरी वाला यह था इसके बाद भी आपको कोई problem आती है तो प्लीज आप comment करके बता दीजिए कि यह word मुझे difficult लग रहा है जाफिए यह word में कोई problem है तो मैं उससे भी solve करने के लि questions का मैं answer दे दूँगा आपको तो hello guys puppets जब बात करते हैं तो कैसे करते हैं उसके बारे थोड़ा सा tips मात आने वाला हूं जब भी हाप अपना हाथ ऐसे रखोगे like यह चार उंगलिया उपर और एक छोटा सा हाथ नीचे ऐसे okay तो ऐसे रखना है आपको और जब भी आप practice करो तब यह words तो आप बात में practice करोगे तो उससे पहले puppetry को handle करने के लिए आपको बात करनी है क ख ग ध ऐसे तो इस तरह से आप जब बात करोगे तो आपको आसानी होगी इससे better दो options हमारे पास और है like ABCD और 123 यह सबको याद होते like one two three four five six seven eight nine ten eleven ten जब यह puppet आपको दिखाना हो तो उसको हलका सा बोलते वन जटका देना है like ऐसे तो इससे feel आता है कि इंसान जब वो puppet है जिंदाक तरीके से हमसे बात कर रहा है इसका एक feel आता है जब आप छोटा सा हलका सा जटका देते हो और आखे कभी भी यहापर होनी चाहिए आखे ठी करना है वो puppet next वीडियो में जरूरा है तो इसे आप फॉलो करते लिए पहले सभी के practice कर लीजिए और आपको पर बताऊंगा कि इतने जितने में words बताये उसको puppet के साथ कैसे practice करेंगे और उसको बहतर कैसे बनाएंगे thank you guys ऐसे फॉलो करते लिए practice करते लिए और यहापर जो like बला बटने बहुत अब आईए subscribe दबा दीजिये और मुझे जाने की जादा दीजिये thank you